तो दोस्तों, भारत में जो डेडिकेटेड freight corridor बनाया जा रहा है, जहां पर तेज रफ्तार वाली मालगाड़ियां चला करेगी, जिन्हें हम कार्गो ट्रेन्स भी कहते हैं, तो उसके कंस्ट्रक्शन के लिए टाटा कंपनी को यहाँ पर काम सौंपा गया था। दरअसल उन्हें यहाँ पर 102 किलोमीटर का नया स्ट्रेच बनाना था, लेकिन फिर कंपनी के स्लो काम को देखते हुए रेलवे ने उनके कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट कर दिया था। लेकिन अब कुछ समय बाद रेलवे की तरफ से ये न्यूज आ रही है कि उन्होंने फिर से ये कॉन्ट्रैक्ट टाटा कंपनी को दे दिया है, जहां पर वो 102 किलोमीटर के कॉरिडोर के कंस्ट्रक्शन का काम करेंगे। जानता हूं आप सब यही सोच रहे होंगे कि रेलवे ने पहले टाटा कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया और फिर वापस उन्हें ये कॉन्ट्रैक्ट देने का रीजन क्या है। तो दोस्तों, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि रेलवे को जायका, जो कि जापानीज कंपनी है, उनकी तरफ से काफी ज्यादा प्रेशर आ रहा था। वो चाहते थे कि ये जो डेडिकेटेड freight corridor है ये टाटा कंपनी द्वारा ही कंस्ट्रक्ट किया जाए और इसी रीजन के वजह से टाटा कंपनी को ये कॉन्ट्रैक्ट फिर से मिल चुका है। और अब टाटा कंपनी की तरफ से भी एक डेडलाइन आई है जहां पर वो 2024 तक ये डेडिकेटेड freight corridor जो कि 102 किलोमीटर का है उसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर देंगे। तो दोस्तों, लैंड एक्विजिशन मेन प्रॉब्लम था जिसकी वजह से टाटा कंपनी इस प्रोजेक्ट को टाइम से नहीं कंप्लीट कर पाई। भारत में लैंड एक्विजिशन की प्रॉब्लम हमें काफी ज्यादा देखने मिल रही है, फिर चाहे वो बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट हो या फिर डेडिकेटेड freight corridor. दरअसल इस freight corridor के कंस्ट्रक्शन का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो टाटा कंपनी को 2016 में मिला था और अब 2023 होने आया, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट का सिर्फ 35% ही बनकर तैयार हुआ है। यानी कि हम देख पा रहे हैं यहाँ पर कितना ज्यादा डिले हो चुका है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसका मेन रीजन लैंड एक्विजिशन ही है, लेकिन अब इस freight corridor के लैंड एक्विजिशन का काम हो चुका है और अब इसके कंस्ट्रक्शन का काम काफी तेजी से किया जा रहा है और होपफुली अब 2024 तक ये freight corridor पूरी तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। दरअसल रेलवे ने इस जापानीज कंपनी की बात इसलिए सुनी क्योंकि जो इस कॉरिडोर को बनाने की फंडिंग है वो जापान की तरफ से ही आ रही है। जैसे कि हम सब जानते हैं कि टाटा की जो क्वालिटी है और जो ट्रस्ट है उसे ना सिर्फ भारत में लोग पसंद करते हैं बल्कि दुनिया के हर एक कोने में टाटा की क्वालिटी की काफी ज्यादा चर्चा और इसी रीजन के वजह से जापानीज कंपनी ने ये कॉन्ट्रैक्ट रेलवे को टाटा कंपनी को देने को कहा है। तो दोस्तों, अगर हम बात करें इस डेडिकेटेड freight corridor के बारे में तो यहाँ पर सिर्फ मालगाड़ियां यानी कि कार्गो ट्रेन को ही चलाया जाएगा, इसकी वजह से हमारी जो अभी की जो पैसेंजर ट्रेन है उन्हें काफी ज्यादा फायदा होगा। तो दोस्तों, ये थी एक छोटी सी अपडेट, इस पर आपकी क्या राय मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मैं इस चैनल पे भारत की ऐसी अपडेट लाते रहता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।